आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम जो है HDFC Bank का जो म्यूचुअल फंड है उसका Account Balance व Mini Statement किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने भी HDFC Bank के किसी भी म्यूचुअल फंड में जो है इन्वेस्ट कर रखा है तो आप किस तरह से उसका जो है Account Balance व Mini Statement जो है आसानी से चेक कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको MyCams App के द्वारा जो है हम ये प्रोसेस किस तरह से कर सकते हैं तो MyCams App के द्वारा बताऊंगा। MyCams App पर आप HDFC जो म्यूचुअल फंड के अलावा और भी जो है 18 कंपनियों के म्यूचुअल फंड का जो है Account Balance व Mini Statement जो है आसानी से चेक कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख के आप भी आसानी से अपने HDFC Bank के म्यूचुअल फंड का Account Balance व Mini Statement चेक कीजिए। HDFC Bank के म्यूचुअल फंड का Account Balance व Mini Statement MyCams App के द्वारा चेक करने के लिए आपको क्या करना है कि आपको सबसे पहले आपके फ़ोन में जो MyCams की ऐप है वो MyCams की ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। MyCams की ऐप को इंस्टॉल करने के बाद में इसमें जो है आपको रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कर लेना है और इसमें आपकी यूज़र आईडी और पासवर्ड जनरेट हो जाएगी। उनके द्वारा हम जो है आसानी से जो है इसका Account Balance व Mini Statement जो है आसानी से चेक कर पाएंगे। तो आपको जो सबसे पहले MyCams की ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। मैंने इसको ऑलरेडी ऐप को इंस्टॉल कर रखा है पहले से ही, इसलिए ये इस तरह का आ जाएगा इस इंटरफेस। इसमें जो रजिस्टर का ऑप्शन है जहां पर मैंने एरो मार्क किया है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्टर के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें रजिस्टर या ट्रांजेक्ट का जो ऑप्शन है सेकंड वाला उसके ऊपर क्लिक करना है और आपको कुछ अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन इसमें जो है फिलअप करके और इसमें सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन इसमें कंप्लीट हो जाएगा आपकी जो है यूज़र आईडी और पासवर्ड बन जाएगा या आप इसमें अपना पैटर्न भी, तो उसके बाद में आपको जो ये लॉगिन का ऑप्शन है जहां पर मैंने एरो मार्क किया उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें आप देख सकते हो सबसे ऊपर जो है ईमेल और पासवर्ड, यानी आपको अपनी ईमेल एड्रेस इंटर करना है और जो पासवर्ड आपने सेट कर रखा है वो पासवर्ड आपको इसमें इंटर कर देना है। ये दोनों चीज़ आपको जो है इसमें फिलअप करके और जो इसमें लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इस ऐप में लॉगिन हो जाना है। आप इसमें जो है एम पिन या पैटर्न जो भी सेट करके भी इसको जो है आप ओपन कर सकते हो। तो आप जो है इसमें तीन तरीके से इस ऐप में जो है आसानी से लॉगिन हो सकते हो। तो मैंने मेरा ईमेल डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया। अभी मैं जो लॉगिन का ऑप्शन है उसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें आपने अभी तक जितना भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो पूरा का पूरा शो कर देगा। करंट वैल्यू क्या है, इसके बाद में कितने दिन हो गए, कितना परसेंट आपको रिटर्न दे रहा है, यानी पूरा का पूरा एक ही जगह आपको जो है बहुत सारे म्यूचुअल फंड का इसमें जो है टोटल 19 म्यूचुअल फंड इसमें रजिस्टर्ड है। तो 19 में से अगर आपने 2 या 3 4 5 जितने भी म्यूचुअल फंड कर रखे हैं पूरा का पूरा आप जो है इसमें लमसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, रिडीम कर, कर सकते हो।
जो है सब कुछ प्रोसेस इसी के द्वारा कर सकते हो। अभी जो थ्री लाइन है जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे कई सारे ऑप्शन आपको जो है खुल के यहाँ पर शो हो जाएंगे। माई ट्रांजैक्शन का ऑप्शन के ऊपर आपको इसमें क्लिक करना है। जैसे आप माई ट्रांजैक्शन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे फिर आपके सामने कई सारे ऑप्शन खुल के शो हो जाएंगे। तो इसमें सबसे नीचे जो ऑप्शन है ट्रांजैक्शन समरी का, ट्रांजैक्शन समरी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं ट्रांजैक्शन समरी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से जो है म्यूचुअल फंड का शो कर देगा। तो इसमें आपके अभी तक टोटल इसमें आपकी जो है कितनी किस्त जमा हो गई है, यानी आपकी कितनी किस्त इसमें जमा हो गई है और टोटल इसमें आपका जो है अमाउंट अभी तक जो है कितना रुपए जो है जमा हो गया हो। तो इस तरह से तो आप आसानी से अपनी किस्त भी चेक कर सकते हो और जो है आपका इसमें कितना अमाउंट जो है डिपॉजिट हुआ है वो भी चेक कर सकते हो। ये जो है ये तो मैंने एक HDFC का एक एग्जांपल दिया है। आप इसके अलावा भी इसमें जो है 18 और भी म्यूचुअल फंड जो है MyCams App में रजिस्टर्ड है, तो उसमें से भी अगर आपको किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रखा है तो वो भी आपको जो है इसमें इसके नीचे ही जो HDFC mutual fund के नीचे वो भी शो कर देगा। अभी Mini Statement देखने के लिए इसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही देख सकते हो कि इस तरह से आपका जो है Mini Statement भी इसमें शो हो जाएगा कि आपने कब कब इसमें जो है अमाउंट जो है इन्वेस्ट किया है, आपका पोलियो नंबर क्या है, आपका जो है इसमें इन्वेस्ट कब हुआ है, आपकी स्कीम क्या है, आपको जब आपका अमाउंट इसमें इन्वेस्ट हुआ है तो उसमें आपको कितनी यूनिट जो है इसमें अलॉट हुई है। तो इसमें जो लास्ट के 25 ट्रांजैक्शन है वो आपको शो कर देगा। और दूसरा इसमें आपकी जो है अभी ये कौन सी किस्त जो है जमा हुई है सब कुछ शो कर देगा। फिर भी दोस्तों MyCams App के रिगार्डिंग या म्यूचुअल फंड के रिगार्डिंग कोई भी क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे, जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूँगा। धन्यवाद, thank you.